फैमिली ऑफ लाइन कर चुके थे ना लास्ट क्लास में, एक क्वेश्चन भी कर लिया था ना फैमिली ऑफ लाइन पे। ध्रुव तुम्हें लेक्चर मिल गया था? क्वेश्चन तो सिंपल ये देखो, बोल रहे हैं कि दो लाइंस हैं L1 and L2, equation of line through their point of intersection is definitely L1 plus lambda L2 0. Determine k for the additional condition given below. ठीक है, एग्जैक्टली ऐसा क्वेश्चन आपने किया था, तो फटाफट इसको कंप्लीट करिए सारे पार्ट्स। मतलब एक्चुअली में दो लाइंस जो दी हुई हैं इनको अगर ध्यान से देखो तो एक का इक्वेशन है x plus y equal to two और दूसरे का इक्वेशन है three x minus four y plus six zero, और ये दोनों कौन से पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही? X equal to minus two and x को माइनस टू करेंगे तो y आ जाएगा जीरो। तो बेसिकली ये minus two comma zero point पर इंटरसेक्ट कर रही है। माइनस टू कॉमा जीरो मतलब ये पॉइंट कहाँ पर लाई कर रहा है? एक्स एक्सिस पर लाई कर रहा है। तो अगर कुछ ऐसा देखा जाए तो एक्स एक्सिस, एक्सिस कुछ इस तरह से होंगे, ऐसे ऐसा कुछ। एनीवे, अब आगे फर्दर क्या बोला गया कि जो फैमिली ऑफ लाइन की बात हो रही है वो L one plus lambda L two zero क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? ये रिप्रेजेंट कर रहा है माइनस टू कॉमा जीरो से पास होने वाली सारी लाइंस को, इजंट इट? क्योंकि ये L one equal to zero है मान लो, और ये L two equal to zero है, तो any line which passes through the point of intersection of these two lines is called L one plus lambda L two zero. तो ऐसी सारी लाइंस की बात हम कर रहे हैं।
अब उन्हीं लाइन में से हमें वो मेंबर चाहिए जो जिसकी कंडीशंस गिवन है। क्या? जैसे पहली कंडीशन क्या है? The one which passes through ना the one which is at a distance five unit from origin and the one which has x intercept three ऐसा। अब मुझे बताओ, पहले पार्ट का आंसर क्या आएगा? फैमिली ऑफ़ लाइन का इक्वेशन तो आपने लिख दिया होगा। क्या लिखा? Three x minus four y plus six L one हो गया, plus lambda times L two मतलब x plus y plus two zero. Lambda की अलग अलग वैल्यू देंगे तो अलग अलग लाइंस मिलेंगे। हमें वो लाइन चाहिए जो ओरिजिन से पाँच यूनिट अवे है। क्या करें? ओरिजिन ज़ीरो कॉमा ज़ीरो से डिस्टेंस फाइव यूनिट जिसका है वो हमें ढूंढना है। तो ज़ीरो ज़ीरो से इस लाइन की डिस्टेंस निकालें। किसी भी पॉइंट से लाइन की डिस्टेंस निकालना आता है, उसको फाइव से इक्वेट करेंगे तो आंसर आ जाएगा। ठीक है? क्लियर है? यहाँ तक बात समझ में आ रही है? चलो सोचो, आप कुछ अलग भी सोच सकते हैं, ऐसा नहीं कि इतना ही सोचो, कुछ और बातें भी सोच सकते हैं और है सोचने लायक बातें। ठीक है? तो अपना अकल लगाओ फटाफट जल्दी से, क्विक। वैसे देखो तो three plus lambda times x plus lambda minus four times y plus two lambda plus six zero, ये इक्वेशन है बेसिकली फैमिली ऑफ़ लाइन का। And perpendicular distance from origin from zero comma zero would be two lambda plus six का mod divided by under root of Three plus lambda whole square plus lambda minus four whole square equal to five, right? और इस इक्वेशन को सॉल्व करके लैम्डा की अगर कोई वैल्यू आती है तो उसी लैम्डा के कॉरेस्पॉन्डिंग हमें इक्वेशन ऑफ straight लाइन मिल जाएगी। सॉल्व करेंगे, कर लेंगे ना सॉल्व? कैसे सॉल्व करेंगे बताओ? स्क्वायर करेंगे, स्क्वायर करके फिर लैम्डा में क्वाड्रेटिक बनेगा और उसको सॉल्व करेंगे। थोड़ा तो दिक्कत है, <laughs> बहुत बड़ा, हाँ, मतलब कि कॉम्प्लिकेटेड है ना, राइट? फिर भी अगर करना पड़ा तो करना ही पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। बट इस सिचुएशन को अगर ध्यान से देखो, शायद आप में से किसी को दिख जाए कि बिना सॉल्व किए भी आंसर आ जाएगा। इंटरसेक्शन पॉइंट किसका? वो तो पता ही है, माइनस टू कॉमा जीरो है। ये लाइन सारी की सारी लाइंस जो है माइनस टू कॉमा जीरो से पास कर रही हैं, ये वाले पॉइंट से। ये तो हम फिगर आउट कर ही चुके थे ना बिगिनिंग में, है कि नहीं? अच्छा कोई, हाँ हाँ सर, कोई बात नहीं, बोलो बोलो।
ये मुझे ये वाली लाइन और ये वाली लाइन से हम निकाल लें और ये हमें फाइव
हाँ मतलब है कि अगर किसी इनमें से किसी मेंबर की, मान लो ये एक लाइन है और यहाँ से परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमें कितनी चाहिए? फाइव चाहिए, ये वाली डिस्टेंस फाइव चाहिए,
और वो टू
ये नाइन नाइन्टी है। और अगर ये हमें चाहिए फाइव और ये टू है तो ऑब्वियस बात है इट इज इम्पॉसिबल, because किसी भी राइट एंगल ट्राइंगल में जो हाइपोटेन्यूज होता है इट इज लॉन्गेस्ट साइड। तो how can it is possible that the hypotenuse is smaller than the perpendicular? तो कोई भी इस फैमिली की किसी भी लाइन के लिए पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इस फैमिली की वो लाइन जो ओरिजिन से फारदेस्ट है वो कौन सी है पता है? ये वाली लाइन, ये लाइन ओरिजिन से फारदेस्ट है और उसकी डिस्टेंस क्या है? उसकी ओरिजिन से डिस्टेंस टू यूनिट है। The one which is farthest from origin is two unit away and you are looking for the one which is five unit away, it is not possible. तो सबको समझ आ गई बात कि नहीं? तो इसको कैसे आप लिखोगे, कैसे? Let the foot of perpendicular from origin to a line of family be M, और ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को मैंने क्या नेम कर दिया, ए नेम कर दो, A. So now consider the triangle. In triangle O M A, angle M is 90 and therefore OM is always less than equal to OA because OA is the hypotenuse. तो राइट ट्रायंगल की कोई भी साइड हाइपोटेन्यूज से क्या होती है, smaller, and therefore OM has to be always less than equal to 2, and so the farthest distance, farthest line from origin is 2 unit away, and hence इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, no line possible, no line possible. अच्छा, जब आप वो क्वाड्रेटिक जो बन रहा है ना, इसको स्क्वायर करके इसको क्वाड्रेटिक बना के सॉल्व करेंगे तो उसका डी लेस देन जीरो आ जाएगा, करके देख लेना आप, उसका डी लेस देन जीरो आ जाएगा, दैट्स इट। तो पहला पार्ट हो गया, क्लियर है सबको? चलिए फटाफट second part and third part करिए। अच्छा, एक और आर्ग्यूमेंट दे सकते हैं, ध्यान से देखो, ये सब बातें आपको दूसरे किसी क्वेश्चन में काम आ जाएगी। इसी क्वेश्चन के रिगार्डिंग मैं एक आर्ग्यूमेंट दे रहा हूं। अगर मैं ओ को सेंटर मान के और दो यूनिट रेडियस का सर्कल ड्रॉ करूं ऐसा, so can you say that all the lines of this family are secants of this circle, है ना? क्योंकि ये जो पॉइंट ए है वो सर्कल का सरकमफरेंस का पॉइंट है और ओ ओरिजिन क्या है, सेंटर है, और सारी लाइन, सारी लाइंस ए से पास कर रही हैं, तो सरकमफरेंस के किसी पॉइंट से अगर कोई लाइन पास कर रही है तो सर्कल की क्या हो गई, सीकेंट हो गई, और इन सीकेंट में से एक है जो टेंजेंट है, कौन सी, ये वर्टिकल वाली, ये टेंजेंट है, और बाकी सारी क्या है, सीकेंट्स है। अच्छा, सेंटर से फारदेस्ट सीकेंट कौन सी होती है, tangent. Tangent is the farthest secant. Therefore, I can claim that the one which is farthest from origin is which line? This vertical line. और उसका डिस्टेंस ओरिजिन से कितना है, 2। तो यहाँ से भी प्रूव हो गया कि इन, इस फैमिली की कोई भी लाइन जो है वो 2 यूनिट से ज्यादा डिस्टेंस पर ओरिजिन से नहीं हो सकती। दैट्स इट। चलिए बी सेकंड केस बताइए। सेकंड बोला कि whose x intercept is 3, whose x intercept is 3।
अब इसके लिए तो सिंपल है, एक्स इंटरसेप्ट थ्री के बारे में क्या बोलेंगे? इसमें भी ट्रिक है। ये जितनी भी लाइन्स इस फैमिली के हैं, उन सबका एक्स इंटरसेप्ट क्या है? टू है, माइनस टू है, क्योंकि सारी माइनस टू कॉमा ज़ीरो पर कट कर रही है एक्स एक्सिस को। तो कोई ऐसी लाइन है इसमें से जिसका एक्स इंटरसेप्ट थ्री है? नहीं।
ये
हाँ, एक बोल सकते हैं जो खुद एक्स एक्सिस है, क्योंकि एक्स एक्सिस के अलोंग अगर कोई लाइन है तो उसका एक्स इंटरसेप्ट कुछ भी मान सकते हो। उसका एक्स इंटरसेप्ट ज़ीरो भी बोल सकते हो, वन भी बोल सकते हो, टू भी, माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी उसका कोई भी इंटरसेप्ट मान सकते हो। Why? Because it meets x axis at every point, it is itself x axis. तो सिर्फ़ वही एक लाइन होगी और कोई लाइन पॉसिबल नहीं है। अब चलो इसको सॉल्व करके देखते हैं। सॉल्व कैसे करेंगे? सॉल्व करने के लिए इस लाइन को इंटरसेप्ट फॉर्म में ले जाएँ, है ना? अगर मैं बोलूं एक्स इंटरसेप्ट क्या है, तो एक्स इंटरसेप्ट के लिए आप क्या करेंगे? वाई को ज़ीरो पुट करेंगे। वाई को ज़ीरो पुट करो, y equal to zero put करो तो क्या आया? एक्स की वैल्यू क्या आई? एक्स की वैल्यू आई बोलो minus of two lambda plus six divided by lambda plus three है ना?
yes
lambda plus three. और हम क्या चाहते हैं इसका एक्स इंटरसेप्ट?
three x three
three चाहते हैं, तो इसको थ्री पुट कर देंगे तो three times lambda plus three is equal to minus two lambda minus six.
lambda two lambda
तो यहाँ से आया lambda is equal to
five lambda is equal to minus fifteen. Five lambda is equal to minus fifteen.
five lambda is equal to, तो लैम्डा इज इक्वल टू, और लैम्डा माइनस थ्री पुट करोगे तो देखो ये वाला ज़ीरो हो जाएगा, तो y इक्वल टू ज़ीरो आ जाएगा।
Minus fifteen.
इस केस में y इक्वल टू क्या आ जाएगा? Zero. And y equal to zero मतलब एक्स एक्सिस। वही बात हुई ना कि इस फैमिली के सिर्फ़ एक ही लाइन है जिसके बारे में आप बोल सकते हो कि उसका एक्स इंटरसेप्ट माइनस थ्री है। इनफैक्ट उसके बारे में बोल सकते हैं कि उसका एक्स इंटरसेप्ट कुछ भी है, इनडिटर्मिनेट है, जो चाहो मान लो आप, ठीक है। तो माइनस थ्री भी सेटिस्फाई करेगा। चलिए फर्स्ट पार्ट हो गया, सेकंड पार्ट हो गया, थर्ड,
जल्दी बता दीजिए
हाँ which is parallel to y axis, तो एक ही है, है ना?
यस
तो इसका आंसर भी, थर्ड का भी आंसर यही आ गया। तो सेकंड एंड थर्ड दोनों का आंसर सेम हो गया। अब fourth, area intercepted by the line and the coordinate axis is 10 unit. अच्छा पैरेलल टू वाई एक्सिस था ना, वो तो पहले बता चुके हैं। हाँ पैरेलल टू वाई एक्सिस में तो आंसर आ गया x equal to minus two, x plus two equal to zero, तो डायरेक्ट दिख रहा है। तो इसका आंसर है x plus two equal to zero. हाँ तीसरे पार्ट का क्या आंसर है?
ये जो बेस है ट्रायंगल लेंगे बेस तो टू है।
हम्म
तो इसका जो y इंटरसेप्ट होएगा वो टेन होना चाहिए।
हम्म क्योंकि जितनी भी लाइंस हैं, किसी भी लाइन को अगर आप फिगर आउट करो तो सिचुएशन कुछ ऐसी है, मान लो इस, ये ये लाइन है, ये वाली मान लो ये, है ना? ये लाइन भी इसी फैमिली की लाइन है, ये वाली। अब इस लाइन का कोऑर्डिनेट एक्सिस से कौन सा ट्रायंगल बन रहा है? यही ट्रायंगल बनेगा ना ये वाला? बोलो। और इस ट्रायंगल के एरिया की बात करेंगे तो है ये राइट एंगल ट्रायंगल क्योंकि कोऑर्डिनेट दो साइड तो एक्सिस है एक्स वाई एक्सिस तो 90 डिग्री है। राइट ट्रायंगल के एरिया होती है half into base into height तो ये वाला और ये वाला डिस्टेंस में से एक तो पता है कौन सी? हाँ जी। तो फोर्थ पार्ट में आप बोलेंगे हाफ़ इंटू बोलो।
हाफ़ बेस से वन
बेस को ले लो two unit into height height C ले लो सी हाइट सी ले लो equal to what ten तो यहाँ से सी की वैल्यू क्या आएगी?
ten
सी या मॉड सी भी ले सकते हैं ना? मॉड सी ले सकते हैं। तो यहाँ से मॉड सी की वैल्यू क्या आई?
टेन plus
टेन तो सी की क्या वैल्यू आई? plus minus ten इसका मतलब है कि इस फैमिली की दो लाइन ऐसी होंगी जिनका वाई इंटरसेप्ट क्या हो जाएगा?
Plus minus
plus
या तो टेन हो या माइनस टेन हो। तो लाइन का इक्वेशन लिखना हो तो तो डायरेक्ट लिख सकते हैं। के की वैल्यू निकालनी है तो आपको निकाल के दिखानी पड़ेगी। के की वैल्यू कैसे निकलेगी? वाई इंटरसेप्ट आपने बताओ वाई इंटरसेप्ट के लिए एक्स ज़ीरो करते हैं ना? तो वाई इंटरसेप्ट क्या आएगा जरा बताओ मुझे। Minus two lambda plus six divided by lambda minus four it is equal to एक बार टेन ले लो और दूसरी बार minus ten and then you will get the corresponding value of lambda निकालेंगे। बट अगर आपसे कोई बोले कि वो लाइन बताओ तो हम लैम्डा नहीं निकालेंगे तब। अगर मुझे लाइन का इक्वेशन लिखना है इस इस पार्ट के करस्पॉन्डिंग तो मैं बोलूँगा कि भाई माइनस टू कमा ज़ीरो से लाइन पास कर रही है और ज़ीरो कमा टेन से पास कर रही है या ज़ीरो कमा माइनस टेन से पास कर रही है तो टू पॉइंट फॉर्म में लाइन का इक्वेशन लिख देंगे। लिख के बताओ। Write the equation of those two lines write the equation of those two lines. Minus two zero and zero ten वाली लाइन चाहिए and minus two zero and zero minus ten वाली चाहिए। तो मैं तो बोलूँगा कि इंटरसेप्ट पता है तो स्लोप निकाल लो। फ़र्स्ट केस में स्लोप क्या आएगा?
X y
हाँ ये भी बोल सकते हो, बिल्कुल सही बात है। X upon minus two plus y upon ten equal to one, एक केस आ जाएगा। दूसरा x upon minus two minus y upon ten एक केस आ जाएगा। These are the two lines. Clear है? अगले क्वेश्चन पे चलें। अब ऐसे क्वेश्चन हैंडल कर लेंगे ना? चलो टेस्ट करते हैं। तीन क्वेश्चन है, टेस्ट कंडीशन में करना आपको। पहला क्वेश्चन है number of values of k for which the for which the line for which the line, ये लाइक नहीं है line, for which the line kx plus 5y equal to 9 will not belong to this family. K की किस वैल्यू के लिए ये लाइन इस फैमिली को बिलोंग नहीं करती है, मतलब इस इस फैमिली में लाई नहीं करती है।
Equal to seven.
हम्म हम्म
K equal to seven.
केवल एक ही वैल्यू है कि एक से ज्यादा भी है?
सेवन से सेवन से करती है उसको करने के अलावा बाकी सारी
हाँ। क्योंकि बेसिकली आपने क्या किया? ये जो फैमिली ऑफ़ लाइन है this is a family of straight lines passing through
two comma minus one
passing through intersection of दो लाइंस दी हुई थी कौन कौन सी? Five x plus three y minus seven equal to seven and three x plus ten y equal to minus four. इन दोनों का पॉइंट ऑफ़ इंटरसेक्शन आपने निकाल लिया?
two comma minus one
Two comma two comma minus one. That is इस पॉइंट से पास करेंगे। इसका मतलब है कि अगर ये अच्छा ये भी एक फैमिली ऑफ़ लाइन है। ये भी एक फैमिली ऑफ़ लाइन है और ये भी एक फैमिली ऑफ़ लाइन है। क्यों फैमिली ऑफ़ लाइन बोल रहा हूँ मैं?
दोनों में
बिकॉज़ इसमें भी एक पैरामीटर है के के की वैल्यू चेंज होगी तो ये भी लाइन चेंज होती रहेगी। तो ये जैसे ये minus two comma minus one से पास करने वाली फैमिली है, ऐसे ये वाली कहाँ से पास कर रही है? अगर x को ज़ीरो पुट कर दो तो y की वैल्यू आती है माइनस नाइन बाई फाइव है ना? तो zero comma minus nine by five हमेशा सेटिस्फाई करेगा। तो एक सोचने का तरीका ये भी हो सकता है ज्योमेट्रिकली बट मैं उतना उस पर जाऊँगा नहीं क्वेश्चन तो यहीं खत्म हो चुका है। क्वेश्चन क्या खत्म हो चुका है कि अगर फ़र्स्ट फैमिली का कोई लाइन इस फैमिली का मेंबर है तो इस फैमिली के जो कॉमन कैरेक्टरिस्टिक है वो सारे मेंबर सेटिस्फाई करते हैं। तो इसको हमें सॉल्व पास कराना पड़ेगा कहाँ से? Mine two comma minus one तो if k x plus five y equal to nine passes through passes through two comma minus one तो के की वैल्यू क्या आएगी बताओ? एक्स को टू पुट कर दो और वाई को माइनस वन पुट कर दो तो आ जाएगा तुम्हारा two k minus five is equal to nine तो के की वैल्यू आ जाएगी सेवन। इसका मतलब अगर के की वैल्यू सेवन है तो seven x plus five y equal to nine एक मेंबर है इस फैमिली का जो दूसरी वाली फैमिली का भी मेंबर है। और इसके अलावा के की कोई भी वैल्यू होगी तो वो लाइन फ़र्स्ट फैमिली की लाइन दूसरे फैमिली की लाइन नहीं होगी। तो आंसर आया के बिलोंग्स टू सेवन नहीं will not belong to पूछा ना। K belongs to all real number except except seven this is the answer तो कई बार ऐसा होता है ना कि अगर आपने आंसर को ठीक से नहीं मतलब क्वेश्चन को ठीक से नहीं रीड किया तो जो आंसर होना चाहिए उसको बजाय कुछ और आंसर कर जाएँगे आप। तो इसलिए क्वेश्चन को बहुत पेशेंस से रीड करना बहुत ज़रूरी है।
ये फ़र्स्ट फैमिली जो है टू कॉमा माइनस वन से पास कर रही थी, यहाँ से। सेकेंड फैमिली जो है zero comma nine by five से पास करने वाली फैमिली थी। तो अगर आपसे पता करना हो कि दोनों की कॉमन लाइन कौन सी होगी तो उसके उसके लिए आपके पास ये भी एक तरीका था। हाँ जो दोनों पॉइंट से पास करने वाली लाइन है, वही लाइन दोनों में कॉमन होगी और बाकी सारी लाइन अनकॉमन लाइंस होंगी। तो वो निकालने के लिए हम ऐसे भी सोच सकते थे ना कि कॉमन लाइन ही निकाल लो और उसको कंपेयर कर लो।
दो पॉइंट दो पॉइंट
हाँ टू पॉइंट फॉर्म से सीधे, जैसे ये ये सारी लाइंस हैं, इसी में एक लाइन ये वाली भी होगी, ये वाली, जो दोनों में कॉमनली लाई करेगी ऐसे वाली। तो यही वाली निकाल लो बस। इसके अलावा जो लाइंस यहाँ से पास करेंगी वो अलग होंगी। तो ये वाली लाइन निकालने के लिए आपको टू पॉइंट फॉर्म सफिशिएंट था। तो y plus one is equal to slope अगर निकालो तो आ जाएगा तुम्हारा nine by five plus one divided by minus two, seven by five negative, minus seven by five into x minus two. इसके बाद फिर उससे कंपेयर कर लोगे ना इसके साथ में तो भी के की वैल्यू वही आ जाएगी। चलिए थर्ड क्वेश्चन करिए। थर्ड बोल रहे हैं A B C are in harmonic progression, then prove that BCX plus CAY plus AB equal to 0 passes through a fixed point. किसी भी straight लाइन को, a line passing through a fixed point, किसी भी वेरिएबल लाइन को किसी फिक्स पॉइंट से पास करते हुए लाइन दिखाना है तो उसको आप क्या दिखाओ कि it is in the form of L1 plus lambda L2 0, where L1 and L2 are two fixed lines. तो इसको कहीं नोट करके लिख लो, ये बहुत इस्तेमाल होता है। क्या बोला मैंने? In order to show, in order to show that a, a variable line, a variable line passes through a fixed point, passes through a fixed point. When I say variable line, means family of line, fixed point. Try to, try to express its equation in the form of L1 plus lambda L2 equal to 0, where L1 equal to zero and L2 equal to zero be two given two fixed lines. क्योंकि दो फिक्स लाइन का इंटरसेक्शन पॉइंट भी फिक्स्ड होता है और L1 plus lambda L2 zero के फॉर्म में शो करने का मतलब है कि वो सभी लाइंस L1 और L2 के इंटरसेक्शन से पास कर रही है मतलब एक फिक्स पॉइंट से पास कर रही है। That's it तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है जो आपको हमेशा दिमाग में रखनी है, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन आपको यही प्रूफ करने के लिए देंगे। अब इस क्वेश्चन को देखो एबीसी एचपी में है, क्या मतलब हुआ? एबीसी एचपी में है मतलब one upon A one upon B one upon C in AP ठीक है, इसका मतलब हो गया कि two upon B is summation of one by A plus one by C तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि one over A and one over B and one over C are in AP इसका मतलब है कि two over B is equal to one over A plus one over C ये गिवन है। अब गिवन के बाद हमें क्या चाहिए? इक्वेशन क्या गिवन है? इक्वेशन गिवन है equation of family of line. Why I am telling this it to be a family of line? इसको हम फैमिली ऑफ़ लाइन क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि इसमें एबीसी फिक्स्ड नहीं है। ABC are following certain relation and they can vary, and if ABC varies then this line will also vary. तो ये एक लाइन नहीं है, एबीसी के अलग अलग सेट ऑफ़ वैल्यू के लिए अलग अलग लाइन्स है, तो इन्फिनिट मेनी लाइन्स है, राइट? तो फैमिली ऑफ़ लाइन है और उसका इक्वेशन कुछ ऐसा है, x upon A plus y upon B plus one upon C equal to zero. Agreed or not?
Yes sir.
क्या किया हमने?
A B C से डिवाइड
एबीसी से डिवाइड कर दिया। अब वन बाई बी जो है तुम्हारा, वन बाई बी, उसको हम क्या लिख सकते हैं? एक्स अपॉन ए तो चलो रहने दो, वन अपॉन बी को हम लिख सकते हैं,
A plus C by two.
हाँ, one by two times one by A plus one by C and into y plus one by C equal to zero. Agreed? यहाँ तक क्लियर है? अब आपके पास में दो वेरिएबल दिख रहे हैं इसमें, पैरामीटर, एक ए और एक सी, और हमें L one plus lambda L two चाहिए, तो ए वाला टर्म अलग करो। तो एक तो आ रहा है वन बाई ए टाइम्स क्या आ रहा है, x plus y by two, आ रहा है कि नहीं आ रहा है? और वन बाई सी टाइम्स क्या आ रहा है, y, हाँ बोलो, y
Y by
Pi by two plus one.
y by two plus one equal to zero clear है? इसी को हम ऐसा भी लिख सकते हैं कि two x plus y upon two a plus y plus two upon two c equal to zero and can also be written as 2x plus y plus a upon c times y plus 2 equal to 0. अब आपको लग रहा है कि ये L1 plus lambda L2 का फॉर्म है कि नहीं?
तो लास्ट वाला
हाँ क्या हुआ क्या हुआ?
ए अपॉन सी का
अरे ए से मल्टीप्लाई कर दिया पूरे इक्वेशन को। पूरे इक्वेशन को ए से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है? क्यों किया? क्योंकि ये एक लाइन है L1 और ये भी एक लीनियर इक्वेशन है L2 और ए बाई सी अगर ए और सी पैरामीटर है तो ए बाई सी भी क्या है? कोई पैरामीटर है। तो now I can say that this is the equation is of the type 2x plus y plus lambda times y plus two equal to zero बोलो हाँ कि नहीं?
Yes.
And so it always passes through it always passes through कहाँ से?
Six
Point of intersection of
two x plus y
2x plus y equal to zero and y plus two equal to zero and definitely वो कौन सा पॉइंट है? Y coordinate तो आ गया माइनस टू और y minus two करो तो x क्या आएगा? X one आएगा। और one comma minus two is definitely a fix point. तो हमने प्रूव कर दिया कि अगर ABC harmonic progression में है तो ये family of line family of concurrent line है और वो किस पॉइंट से गुजर रही है हमेशा? वन कॉमा माइनस टू से गुजर रही है। That's it तो अब ये जो नोट लिखा था ये समझ में आ गया कि नहीं? हाँ कि कभी भी आपको किसी वेरिएबल लाइन को किसी फिक्स पॉइंट से पास करता हुआ शो करना है तो आप उस वेरिएबल लाइन के एक्सप्रेशन को L1 plus lambda L two equal to zero के फॉर्म में दिखा, ले जाना है। That's it चलिए फोर्थ क्वेश्चन करके बताइए। दोनों पॉइंट आ गए? A square plus nine b square equal to six a b plus four c square
तो A minus B is equal to two C
good नहीं, और भी एक आएगा।
नहीं प्लस माइनस
इस जब भी x square equal to y square आए तो x equal to y and x equal to minus y दो केसेस आएँगे ना। तो स्क्वायर करेंगे तो हमेशा मॉड लिया करो root x square is mod x तब अपने आप दोनों केसेस आएँगे। ये गलतियाँ बार बार हो जाती हैं, नहीं होना चाहिए।
ये सेकेंड एंड थर्ड में के रिगार्डिंग तो कोई डाउट नहीं है ना? फोर्थ क्वेश्चन, गिवन कंडीशन क्या है? गिवन अ लाइन, लाइन दी हुई है a x plus b y plus c zero, but a b c के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन दी हुई है। Subjected to the condition that a square plus 9 times b square minus 6ab minus 2c का whole square equal to 0. What is this?
A minus three B का square.
A minus triple B का whole square minus 2c का whole square equal to 0. इसका मतलब क्या होता है?
A minus three B
A minus 3b minus 2c multiplied by a minus 3b plus 2c equal to 0. यहाँ से हमें दो रिलेशन मिल रहा है। एक रिलेशन मिला है a minus three b plus two c zero और दूसरा रिलेशन मिला a minus three b minus two c zero. अब इन दोनों रिलेशन के साथ इस लाइन को रीड करो। अगर ये रिलेशन होल्ड कर रहा है, देखो अगर ये रिलेशन होल्ड कर रहा है और लाइन हमारी क्या है, लाइन है हमारी a x plus b y plus c zero. तो subjected to this relation what do you say regarding this line, and subjected to this relation what do you say regarding this line, यही आपको बताना है। तो अगर थोड़ा और ध्यान से देखो तो यहाँ टू सी है ना, टू सी अगर ना हो तो कंपेयर हो सकता है आराम से, क्योंकि यहाँ पर सी है ना, इन दोनों में सी है, तो हम क्या कर दें, टू से डिवाइड कर दें। पहले वाले इक्वेशन को टू से डिवाइड कर दो तो क्या आएगा, a into half, a into half plus b into minus three by two plus c equal to zero. और दूसरे इक्वेशन में आप जो है ना माइनस टू से डिवाइड कर दो, क्या आएगा, a into minus half plus b into three by two plus c equal to zero. अब हाँ, looking, looking at this what can I say, हाँ a x plus b y plus c equal to zero pass through
One by two comma
pass through half comma minus three by two and looking at this minus half comma three by two. इसका मतलब हमने ये जजमेंट लिया कि अगर अगर ये रिलेशन होल्ड करता है तो ये फैमिली ऑफ लाइन की लाइंस या तो इस पॉइंट से पास कर रही होंगी और या इस पॉइंट से पास कर रही होंगी। That's it. तो ये प्रूफ करना था कि the the family of line passes through one or other of the two fix points, find the coordinate of those two points. तो कोऑर्डिनेट हमें फाइंड कर चुके हैं।
सब्स्टिट्यूशन
हाँ क्या?
जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने करा।
हाँ इसमें भी कर सकते हैं। इसमें कर, सब्स्टिट्यूशन करने का मतलब ये है कि आपको जैसे ये ये कंडीशन आ गई थी, राइट? तो इसी कंडीशन से ए की वैल्यू डाल दो क्या, minus three b plus two c, sorry three b minus two c, three b minus two c a की जगह पर डाल दो किसमें,
Three B A x plus B Y
हाँ तो क्या आ जाएगा देखो मैं बता ही दे रहा हूँ। तो ए ए की जगह लिख दिया मैंने थ्री बी माइनस,
three B X plus B Y plus
ये आ गया। अब बी वाला कोएफिशिएंट अलग करो तो बी टाइम्स आएगा थ्री प्लस वाई और सी के साथ क्या आएगा, हाँ हाँ थ्री एक्स प्लस वाई और सी के साथ क्या आएगा
two X plus one
one minus two x equal to zero. और फिर बी से डिवाइड कर दो, यहाँ से बी से डिवाइड कर दो तो ये बी कैंसिल हो गया, तो L one plus lambda L two हो गया। तो इन दोनों के इंटरसेक्शन से पास करेगी, तो इन दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट ढूंढोगे तो क्या आएगा, एक्स की वैल्यू तो आ गई हाफ,
yes.
है ना, वन माइनस टू एक्स को जीरो करोगे तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी हाफ, और इस एक्स की वैल्यू हाफ इसमें डाल दो, वाई क्या आ जाएगा माइनस थ्री बाई टू। ऐसे ही पहली कंडीशन से ये आ गया, दूसरी कंडीशन अप्लाई कर दो तो दूसरा आ जाएगा। तो भी बट ये इतना प्लेन था कि स्ट्रेट फॉरवर्ड कंपैरिजन से आ जा रहा था, तो आपको करने का जरूरत नहीं था। दैट्स इट। फोर्थ क्वेश्चन भी हो गया, क्लियर है, ऑल क्लियर? अब टेस्ट कंडीशन नहीं, ये तो टेस्ट तो था लेकिन ये फिर भी ठीक था, थोड़ा सा ग्रिल कर रहे थे। अब अगला क्वेश्चन जो दे रहे हैं ना उसमें आपके टैलेंट पता चलेगी, है ना।
सेम ही है।
हम्म लाइन सेम है, इसीलिए तो बोला कि आपकी टैलेंट पता चलेगी, क्योंकि सब कुछ वही दे रहा हूँ मैं, सिचुएशन सही वही है, लाइंस वही है जो पहले दो केसेस आपने किए थे, कल की क्लास में किया था तो भी यही फैमिली ऑफ लाइन थी, बट कंडीशंस मैंने चेंज कर दी हैं और कंडीशंस रियली इंटरेस्टिंग है। बोला जा रहा है कि वही फैमिली ऑफ लाइन जो माइनस टू कमा जीरो से पास करी थी, L one plus lambda L two equal to zero, you have to determine the value of k and find the lines represented when the line divides the circumference of circle x square plus y square equal to 4 in the ratio 1 is to 2. मतलब आपको वो लाइन फाइंड करनी है जो x square plus y square equal to 4 circle के सर्कमफरेंस को one is to two ratio में डिवाइड कर रही है। दूसरा, you have to find a line which is situated at a maximum distance from the point 2 comma 3. And तीसरा, the line which touches the curve y is equal to x square plus 1. तो ये तीन क्वेश्चन सॉल्व करने हैं आपने। पाँच मिनट का टाइम है, सफिशिएंट टाइम है, दिमाग लगाओ और फटाफट आंसर बताओ।
ये लाइंस, ये फैमिली ऑफ लाइंस की जो लाइन है वो कहाँ से पास कर रही है, कौन से पॉइंट से पास कर रही है?
Minus two comma zero.
Minus two comma zero. और जो आपका सर्कल है वो भी शायद वहाँ से पास कर रहा है, सर्कल भी वहीं से पास कर रहा है। तो ये तो कंफर्म है कि इस फैमिली की हर एक लाइन इस सर्कल के सरकमफरेंस को डिवाइड कर रही होगी दो पार्ट में, एक को छोड़ के, एक लाइन तो टेंजेंट हो जाएगी, है ना। तो लेट्स से अ लाइन, ऐसे कोई एक लाइन है जो इसकी सरकमफरेंस को दो पार्ट में कट कर रही है, हाँ दो लाइन आएँगी, ये भी बात सही है, क्योंकि सिमेट्रिकली अगर एक ऐसी लाइन है तो इसी लाइन को मिरर इमेज कर दो नीचे तो भी ऐसे ही सेम रेशियो में डिवाइड होगा, है ना? तो दो लाइन आनी चाहिए। ये पॉइंट है माइनस टू कॉमा ज़ीरो। इस लाइन का इक्वेशन लिखने के लिए आपको क्या चाहिए? स्लोप चाहिए। स्लोप मिल जाए तो बात खत्म हो जाएगी, मतलब ये वाला एंगल मिल जाए तो बात खत्म हो जाएगी, राइट? ये एंगल पे बात खत्म हो जाएगी। और ये वाला पॉइंट मान लो ए है और ये वाला पॉइंट बी है। क्या आपको दिया हुआ है? आपको दिया हुआ है ए बी आर्क, यहाँ पर कोई एक पॉइंट ले लो सी और इस इधर पॉइंट ले लो डी। तो आपको, आपके पास इंफॉर्मेशन क्या है? A C B arc length is to A D B arc length का रेशियो क्या है? It is one is to two है। हमें एंगल का रेशियो चाहिए, आर्क लेंथ का रेशियो पता है। आर्क और एंगल में कोई रिलेशन आपने पढ़ा है? हाँ, arc upon radius is angle. तो कौन सा angle? Angle subtended at centre. तो अगर मैं बोलूं कि ये बी पॉइंट को सेंटर पे ज्वाइन कर दें अगर, तो ये जो एंगल है, अगर ये एंगल मान लो अल्फा है, तो ये एंगल, दोनों एंगल का रेशियो ले सकते हैं
Yes, sir.
To pi minus alpha, है ना? अगर ये अल्फा है तो ये टू पाई माइनस अल्फा है, तो the ratio alpha and two pi minus alpha is same as one is to two,
Yes.
क्योंकि रेडियस तो फिक्स है, arc upon radius angle subtended होता है। तो हम बोल सकते हैं कि two pi minus alpha upon alpha shall be equal to two is to one,
Yes.
two is to one. Great great, ठीक है, गुड, कुछ लोग कर चुके हैं इसका आंसर। ओके, यहाँ से क्या दिख रहा है बोलो?
Three alpha is equal to two.
Three alpha is equal to pi, तो अल्फा की वैल्यू क्या है?
Two pi by three.
Alpha is equal to pi by three, agreed?
Two, three.
Alpha का टू पाई बाई थ्री आ गया, तो अल्फा और थीटा में क्या रिलेशन है बेटा?
Sir, theta दोनों angle
पाई माइनस टू थीटा ना, थीटा ये है, थीटा ये है, क्योंकि ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है, तो alpha plus two theta is one eighty degree, तो two theta is equal to बोलो कितना है?
Sixty degree.
Sixty degree, and therefore theta कितना आ गया? थर्टी डिग्री। तो इसका मतलब है स्लोप क्या आ गई? Slope of the line A B, slope is tan theta and tan theta is one by root three और minus one by root three भी हो सकता है, क्योंकि एग्जैक्टली ऐसी लाइन एक नीचे की तरफ भी हो सकती है ऐसे।
Tan theta. Yes, sir.
तो ये दो पॉसिबिलिटीज है तो स्लोप की दो वैल्यू आ गई। एंड देयरफॉर स्लोप मिल गया और पॉइंट मिल गया तो इक्वेशन क्या आ गया? Therefore equation of line will be what बोलो। Y is equal to 1 by root 3 times x plus 2 और y is equal to minus 1 by root 3 times x plus 2 ये दो लाइन, एक L1 है और एक L2 है, या L1 dash and L2 dash. तो ये वाला पार्ट हो गया। ऐसे ये रिमेनिंग दो पार्ट्स करिए।
और इसको
हाँ क्या? थर्ड का स्लोप बड़ा अजीब सा आ रहा है। ओके, तूने क्या किया?
y equal to x y equal to m
आने दो, बड़ा अजीब सा आने दो, कर तो बिल्कुल सही रहे
और फिर उसके बाद में कोई वैल्यू बन
उसका डी ज़ीरो करना, क्योंकि उसके दो रूट डिफरेंट नहीं होने चाहिए टच करने के लिए डी ज़ीरो। हाँ बिल्कुल सही कर रहे हो, जो आंसर आ रहा है उसको एक बार चेक कर लो, that's it. Second case में क्या बोला जा रहा है कि इस फैमिली की जितनी भी लाइंस हैं उनमें से कौन सी है जो farthest from farthest from two comma three है, क्या करेंगे?
Perpendicular.
और नियरेस्ट कौन सी होगी?
जो
जो टू कॉमा थ्री से ही पास करेगी वो नियरेस्ट होगी, और फारदेस्ट जो है वो आपको निकालना। चलो ठीक है, कोई बात नहीं है, इसको हटा दूं, ये ये वाला डायग्राम तो हटा देता हूं मैं, इसकी तो बात खत्म हो गई।
Perpendicular.
ठीक है ठीक है, एक पॉइंट बोल रहे हैं two comma three, two comma three मान लो यहाँ कहीं पॉइंट है, यहाँ कहीं भी ले लो, ये है मान लो टू कॉमा थ्री है। टू कॉमा थ्री पॉइंट को मान, मैंने बोल दिया मान लो सी है, और ये वाला पॉइंट तो ए है, सारी लाइन ए से पास कर रही है। अगर मैं सी और ए को ज्वाइन कर दूं सी ए और सी से हम चाहते हैं लाइन, वो लाइन जो फारदेस्ट हो। तो हम बोलेंगे वही वाला आर्ग्यूमेंट देंगे देखो कि अगर किसी भी लाइन पर, किसी भी लाइन पर आप परपेंडिकुलर ड्रॉप करो तो ये एक साइड हुई और ये एक दूसरी साइड हुई और तीसरी साइड क्या हो गई? सी ए। और ये ट्रायंगल कैसा होगा? Right angle. Right angle triangle में ये ये डिस्टेंस को आप मैक्सिमाइज करना चाहते हो ना, मान लो सी एम है तो सी एम मैक्स क्या होगा?
Yes
तो because C M is always less than equal to C A, agreed?
yes
And therefore C M की वैल्यू मैक्सिमम क्या होगी? सी ए।
yes
और वो इसका मतलब है कि हमें वो वाली लाइन चाहिए जिसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस सी से क्या हो, सी ए के इक्वल हो। तो ऑब्वियसली सी ए उसका परपेंडिकुलर होना चाहिए उस लाइन पर। तो कौन सी लाइन हुई जिस पर सी ए क्या है? परपेंडिकुलर, ये वाली लाइन हो गई। तो उसका स्लोप, उसका स्लोप सी ए के स्लोप का नेगेटिव रेसिप्रोकल होगा। तो therefore the line, the line perpendicular to C A is farthest from C.
इसको आप कह सकते हैं ना कि टू कॉमा थ्री से एक सर्कल लगाया है।
हाँ अभी बिल्कुल वो उसी पर मैं आ रहा हूँ फर्दर एक्सप्लेन करने के लिए। तो देयरफॉर स्लोप क्या हो जाएगा? सी ए का स्लोप क्या है? What is the slope of the line segment C A? Three minus zero upon four, तो थ्री बाई फोर आ गया। तो इस लाइन का स्लोप क्या होगा? Minus four by three, negative reciprocal किया तो माइनस फोर बाई थ्री हो गया। तो देयरफॉर इस लाइन का इक्वेशन क्या आएगा? तो equation of line will be y minus zero is equal to minus four by three into x plus two. So आ गया three y plus four x plus eight equal to zero. This is the desired line. अब उसके कॉरस्पॉन्डिंग के की वैल्यू भी निकाल सकते हैं, वो निकल जाएगा। दूसरा आर्ग्यूमेंट ये है कि आप अगर बोलो कि सी सेंटर से, से एक अगर सी ए रेडियस का सर्कल मैं ड्रॉ करूँ ऐसा, तो वो सर्कल का, हाँ वो सर्कल के लिए ये सारी लाइंस क्या हैं? सीकेंट्स हैं। और सबसे फारदेस्ट सीकेंट कौन सी होती है? टेंजेंट। तो ऑब्वियसली इस सर्कल की जो टेंजेंट होगी वही लाइन हमें चाहिए। तो टेंजेंट तो रेडियस के क्या होती है? परपेंडिकुलर होती है। तो रेडियस सी ए है तो सी ए के परपेंडिकुलर ले लेते हैं। ठीक है, हम्म, क्लियर है ना? तो पहला पार्ट भी क्लियर है और दूसरा वाला पार्ट भी क्लियर है। तीसरे पार्ट पे जाओ। तीसरा पार्ट का क्या है?
तो दो
अब देखो यहाँ पर एक बात समझो, थोड़ा सा इस बात को समझो कि ऑफ़ द ट्रैक में बात कर रहा हूँ, अभी एग्जैक्टली क्वेश्चन की बात नहीं कर रहा हूँ। मान लो कोई एक पैराबोला है या कोई भी कर्व है, सर्कल भी हो सकता है, पैराबोला भी हो सकता है, इलिप्स भी हो सकता है, कोई भी कोनिक सेक्शन हो सकता है अगर, तो कोनिक सेक्शन का इक्वेशन एक्स वाई में क्वाड्रेटिक दो डिग्री का इक्वेशन होता है ना, एक्स और वाई में जो general equation of degree two is called conic. तो अगर मान लो एक पैराबोला है, सपोज करो, अब इस पैराबोला का इक्वेशन कुछ होगा और एक लाइन का इक्वेशन तो लीनियर होगा, तो लाइन और पैराबोला एक दूसरे को कट कर रहे हैं या नहीं कट कर रहे हैं, ये कैसे पता चलेगा? तो कोई भी दो कर्व एक दूसरे को कट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वो कैसे पता चलता है कि पॉइंट ऑफ़ इंटरसेक्शन का कोऑर्डिनेट दोनों को सेटिस्फाई करेगा। मतलब है कि अगर x की कोई एक वैल्यू पुट करो किसमें, पैराबोला में, और वही x की वैल्यू आप लाइन में पुट करो और दोनों से y की वैल्यू क्या आ जाए सेम, इसका मतलब है कि दोनों का कॉमन पॉइंट है। Are you getting my point? तो इसका मतलब है कि दो कर्व का कॉमन पॉइंट निकालने के लिए हमें उनके इक्वेशंस को सॉल्व करना होता है टुगेदर। एक कर्व से y की वैल्यू उठाओ और उसको दूसरे कर्व में डाल दो और फिर एक x में क्वाड्रेटिक बन जाएगा और उस क्वाड्रेटिक को सॉल्व करके जो रूट आएँगे वो पॉइंट ऑफ़ इंटरसेक्शन के x coordinate हो जाएँगे। ठीक है जी। तो if I have a parabola, suppose parabola हमारा है y square equal to four x, एक एग्जांपल ले रहा हूं मैं, ठीक है, और एक लाइन है मान लो y is equal to x plus one, are you getting my point? Parabola है y square equal to four x और लाइन है y equal to x plus one. मैं जानना चाह रहा हूं कि ये दोनों कर्व किस पॉइंट पे मीट कर रहे हैं। What do I do? Yes, I will solve, I will solve both equation together. तो y की वैल्यू यहाँ पैराबोला में पुट कर दे या x की वैल्यू पैराबोला में पुट कर दे, आपकी मर्जी। तो यहाँ से मैंने क्या किया, x की वैल्यू पैराबोला में पुट कर दिया, क्या y square is equal to four times x के जगह क्या डालूं, y minus one, quadratic बन गया। क्या क्वाड्रेटिक है, y square minus four y plus four equal to zero, और यहाँ से y की वैल्यू क्या आई, y minus two का होल स्क्वायर आ गया, तो आया ना। इसका मतलब है y की दो वैल्यू आई लेकिन दोनों वैल्यू सेम है ना, क्या मतलब हुआ इसका? क्योंकि अगर y की दो डिफरेंट वैल्यू आती, क्योंकि क्वाड्रेटिक में तो दो डिफरेंट रूट भी आ सकते थे, अगर दो डिफरेंट वैल्यू आती तो इसका मतलब है कि दो पॉइंट पे कट कर रहे हैं। अगर दोनों वैल्यू सेम आ गई, इसका मतलब क्या है, एक ही पॉइंट पे कट कर रहा है, नहीं टच कर रहा है। क्योंकि जब दो डिफरेंट पॉइंट पे कट करेगा तो उसको सीकेंट बोलते हैं, और जब वो सीकेंट के दोनों पॉइंट कोइंसाइड कर जाते हैं तो ऐसी लाइन को क्या बोलते हैं, टेंजेंट बोलते हैं ऐसे। तो इसका मतलब है कि हमने ये प्रूफ कर दिया कि ये लाइन क्या है, ये लाइन पैराबोला पर टेंजेंट है।
Are you getting my point? अच्छा, अगर मैं इसी पैराबोला में y square equal to four x parabola में y equal to x की बात करूँ कि y equal to x line का इसके साथ क्या रिश्ता है, तो अगर y को x पुट करो इसमें तो क्या आ जाएगा? X square minus four x equal to zero, और यहाँ पर x की दो वैल्यू आएगी, जीरो एंड फोर। मतलब एक ये लाइन एक बार एक बार जीरो कमा जीरो पे कट करेगी, क्योंकि x zero है तो y भी जीरो आ जाएगा, क्योंकि y equal to x है, और एक फोर कमा फोर। तो आई थिंक ये बात तो समझ में आ रही है कि whenever you solve a line with parabola और सर्कल और इलिप्स और hyperbola, you will always get a quadratic equation. It is up to you whether you want to make a quadratic in x और इन y। X में भी बना सकते हो, y में भी बना सकते हो। अगर उस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के दोनों रूट रियल एंड डिस्टिंक्ट हैं तो वो line suppose to cut the corresponding conic section at two different points, and when both the roots are equal, d equal to zero हो जाए, डिस्क्रिमिनेंट जीरो होगा तो रूट इक्वल हो जाते हैं। उस केस का मतलब होगा कि line is tangent to the conic section and it touches at that point. वो पॉइंट का कॉन्टैक्ट भी निकाल सकते हैं आप, कॉन्टैक्ट पॉइंट का कोऑर्डिनेट आ जाएगा। इतनी बात समझ में आ गई। अब ये क्वेश्चन को समझो, अपने आप करो। अब अगर हम इस क्वेश्चन पे जाएँ तो क्वेश्चन में बोला गया कि इस फैमिली ऑफ लाइन की कौन सी लाइन है जो y is equal to x square plus one को टच करती है। तो आपको फैमिली ऑफ लाइन और इस कर्व को, पैराबोला को टुगेदर सॉल्व करना पड़ेगा। लेकिन अगर फैमिली ऑफ लाइन को देखोगे और पैराबोला के साथ सॉल्व करने के बारे में सोचोगे तो आपको थोड़ा डर लगेगा। अगर नहीं लगेगा मतलब आप डेयरिंग बच्चे हो। लग रहा है थोड़ा बहुत डर?
अब नहीं लग रहा सर, पहले कंसेप्ट बताया उसके बाद में लग रहा।
हाँ? नहीं, कौन से बताने के बाद ही मैं बोल रहा हूँ, डर लग रहा है कि नहीं? जैसे अगर ये लाइन है ये, तो इसमें से y की वैल्यू निकाल के इसमें डालना, तो डर लग रहा है कि नहीं थोड़ा?
उल्टी डाल देते हैं।
हाँ, इसमें से y की वैल्यू इसमें डाल दो, y की जगह एक्स स्क्वायर प्लस टू इसमें डाल दो, तो भी एक बड़ा सा इक्वेशन बन रहा है, मैनेज हो जाएगा, x में क्वाड्रेटिक बन जाएगा, ठीक है। बट एक तरीका और भी है कि हमें निकालना क्या है पहले ये बताओ। लाइन निकालना है, लाइन में क्या निकालना है? लाइन निकालने के लिए हमें लाइन का स्लोप और पॉइंट या दो पॉइंट चाहिए होता है। हमें क्या निकालना है? स्लोप निकालना है, क्योंकि पॉइंट तो पता ही है कि इस फैमिली के हर एक लाइन कहाँ से पास कर रही है, तो सिर्फ स्लोप ही अननोन है ना, तो टारगेटेड काम करो।
माइनस टू
मान लो स्लोप क्या है, m, जैसे साकेत ने एज्यूम किया था, स्लोप को क्या एज्यूम कर लो, m, और इस फैमिली ऑफ लाइन को एज सच जैसे दिया हुआ वैसे मत यूज करो। इस फैमिली ऑफ लाइन के इक्वेशन को क्या लिख दो, बोलो। अगर ये माइनस टू कमा जीरो है और हमने एज्यूम कर दिया कि let the slope be m, तो इक्वेशन हो जाएगा y is equal to m times x plus two agreed तो ये लाइन है y is equal to m x plus two m and it touches the line parabola y is equal to x square plus one तो y की जगह पर ये डाल दें mx plus two m is equal to x square plus one quadratic in x दिख रहा है ना? X square minus m x plus one minus two m equal to zero और फिर इसका बोलेंगे कि d shall be zero root equal होने चाहिए। तो डी ज़ीरो करेंगे तो क्या आएगा जरा बताओ? बी स्क्वायर एक्स के कोएफिशिएंट का स्क्वायर क्या है? M square minus four times x square का कोएफिशिएंट क्या है? वन और कांस्टेंट टर्म क्या है? One minus two m equal to zero इस क्वाड्रेटिक को सॉल्व करो तो क्या आ रहा है? M square plus eight m minus four agreed यहाँ से एम की दो वैल्यू आ गई, क्या क्या? Negative eight plus minus under root b square is sixty four plus sixteen divided by two. So it is equal to minus eight plus minus sixteen common ले सकते हो तो फोर रूट फाइव हो जाएगा डिवाइड बाई टू। तो एक्चुअली स्लोप की दो पॉसिबल वैल्यू आ रही है, एक स्लोप की वैल्यू आ रही है minus four plus two root five और दूसरी आ रही है minus four minus two root five. Slope आ गया तो इक्वेशन आ गया, दोनों लाइन का इक्वेशन आ गया। अब इन्होंने बोला डिटरमिन के, तो के डिटरमिन करने के लिए कुछ नहीं करना है, स्लोप लिख देना। स्लोप होगा तुम्हारा negative of three plus k divided by two plus six plus two k. Negative coefficient x by coefficient y is called slope. और ये स्लोप की जो भी हमारी वैल्यू आई उससे इक्वेट कर देंगे तो के डिटरमिन हो जाएगा। तो अगर एग्जैक्टली के निकालना हो, क्योंकि ऑप्शन में के लिखा रहेगा तो आपको के ही निकालना पड़ेगा, लाइन के इक्वेशन से काम नहीं चलेगा, तो आप निकालेंगे।
Four plus
हाँ, कहाँ पर, कहाँ पर?
minus four plus
अरे हाँ, माइनस फोर प्लस के आएगा, स्लोप की बात कर रहे हैं हम लोग, कांस्टेंट टर्म नहीं लेना। K minus four is equal to m, ये जो एम की वैल्यू निकाली वहाँ रख करके के डिटरमिन।
ठीक है जी कंफर्टेबल तो फैमिली ऑफ़ लाइन में कोई भी क्वेश्चन जो पूछा जाएगा, जो सम्स आपने किए हैं, इससे ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं पूछा जाएगा। This is guaranteed चाहे वो JEE एडवांस में क्यों ना पूछा जाए। तो अगर आप इस लेवल तक हैंडल कर ले रहे हैं तो होपफुली आप you are through आराम से कर सकते हैं क्वेश्चन इसको मैं हटा दूँ? अब एक छोटा सा मैं कॉन्सेप्ट डिस्कस करूँगा और आज की क्लास में पे कितना टाइम है? How much time we are left with अच्छा। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। तो एक एक कॉन्सेप्ट देखो। अच्छा एक कॉन्सेप्ट तो आप जानते हो कि दो लाइंस के रिस्पेक्ट में कोई पॉइंट को कैसे पोजीशन करते हैं, है ना? अगर दो लाइंस हम ड्रॉ करते हैं, मान लो ऐसे है कि एक लाइन एक लाइन ये है और एक लाइन ऐसे है तो ये दोनों लाइन के रिस्पेक्ट में ओरिजिन तो कोई पॉइंट ओरिजिन वाले एंगल में है या एडजेसेंट एंगल में है या vertically opposite angle of origin में है, इसको डिटरमिन करने का कॉन्सेप्ट याद है ना? मैं सबके चेहरे देख रहा हूँ। याद है, ठीक है। मतलब अगर अगर ये लाइन है A one x plus B one y plus C one zero और ये वाली लाइन है A two x plus B two y plus C two zero और सी वन और सी टू मान लो पॉजिटिव है, नहीं है तो बना सकते हैं हम लोग। तो उसमें क्या होता है कि ओरिजिन साइड दोनों लाइन का क्या हो गया? पॉजिटिव और नॉन ओरिजिन साइड दोनों लाइन का क्या हो गया? नेगेटिव। और फिर इससे क्या होगा? चारों एंगल का एक साइन स्कीम आ जाएगी, है ना? जैसे एंगल ऑफ़ ओरिजिन की साइन स्कीम क्या आएगी? एंगल ऑफ़ ओरिजिन में L1 भी पॉजिटिव होगा और L2 भी पॉजिटिव होगा। ओरिजिन के वर्टिकली अपोजिट एंगल की साइन स्कीम क्या आएगी? दोनों नेगेटिव होंगे। L1 भी नेगेटिव होगा और L2 भी नेगेटिव होगा। और एडजेसेंट एंगल में अगर L1 L1 negative है तो L2 positive है और इधर वाले में L1 positive है तो L2 negative. तो इससे हम कोई भी पॉइंट, जैसे कोई दे दे कि अल्फ़ा कॉमा अल्फ़ा स्क्वायर एक पॉइंट है तो वो किस एंगल में है, या ओरिजिन वाले एंगल में है तो अल्फ़ा क्या होगा, या अपोजिट एंगल में है तो अल्फ़ा क्या होगा, ये सब क्वेश्चन हम हैंडल कर सकते हैं। ये जानते थे हम लोग, पॉइंट एंड कार्टेशियन में किया हुआ था सेक्शन फार्मूले के एप्लीकेशन में। Is that clear? अब मैं आपको एक छोटा सा कॉन्सेप्ट अब हेडिंग देंगे, छोटा सा कॉन्सेप्ट है, condition that, condition that origin lies in acute angle, origin lies in acute angle formed by, formed by two lines L1 which is a1x plus b1y plus c1 0 and L2 which is a2x plus b2y plus c2 0. मतलब हमें a1, a2, b1, b2 और c1, c2 में रिलेशन चाहिए जिसके फुलफिल होने पर ओरिजिन इन दोनों लाइन से फॉर्म होने वाले एक्यूट एंगल में लाई करता है। Means we have suppose two lines and their equation is this. मैंने दोनों लाइन का इक्वेशन मेंशन कर दिया। ये L1 जिसको बोल रहे हैं ये वाली लाइन है a1x plus b1y plus c1 0 और L2 ये L1 है और ये L2 है मान लो a2x plus b2y plus c2 0। मैं कंडीशन डायरेक्टली लिख सकता हूँ और उसको आप याद भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, बट प्रिंसिपली मैं चाहता हूँ कि कोई भी चीज़ को क्रैम करने के बजाय आप उसको समझने की कोशिश करो। ये दोनों लाइन किसी पॉइंट पे कट कर रही होंगी, मान लो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन क्या है, ए है, और सपोज करो ये वाला एंगल मान लो एक्यूट है, समझ रहे हो ना, ये एंगल एक्यूट है, तो इसके सामने वाला एंगल भी क्या हो गया, एक्यूट, और ये वाला क्या हो जाएगा, ऑब्ट्यूज। और मान लो ओरिजिन यहाँ है, अगर ओरिजिन यहाँ है तो ओरिजिन से ये डिस्टेंस और ये परपेंडिकुलर ड्रॉप करो दोनों लाइन पर। मान लो ओरिजिन से फर्स्ट लाइन पर जो परपेंडिकुलर है वो O M, foot of perpendicular M है, और सेकेंड लाइन एल टू पर फुट ऑफ परपेंडिकुलर एन है। Is it clear? तो if, if this angle is theta and theta is acute, तो ऑब्वियस बात है ये एंगल क्या होगा, ये एंगल ऑब्ट्यूज होगा पाई माइनस थीटा। क्यों? क्योंकि ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल हो गया ना, हाँ ये 180 हो गया, 90 90, इसलिए साइक्लिक हो गया, तो अपोजिट एंगल सप्लीमेंट्री होते हैं। तो ये थीटा है तो ये पाई माइनस थीटा है, अगर थीटा एक्यूट है तो एक्यूट 180 में से एक्यूट सब्ट्रैक्ट करोगे तो ऑब्ट्यूज आएगा, ठीक है।
अब आपने फिजिक्स में कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा कि दो वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट कैसे निकालते हैं, है ना? कुछ ऐसा है कि अगर अगर मान लो मैं बोलूँ कि ओ एन एक वेक्टर है और ये कुछ ऐसा है आ, से x i cap plus y j cap और ऐसे ओ एम एक दूसरा वेक्टर है जो है या एक्स वन वाई वन लिख दूँ मैं ठीक है? और ये है x two i cap plus y two j cap. तो I hope you know that O M dot O N क्या होगा? ये हो जाएगा तुम्हारा x one x two plus y one y two यही आएगा। और O M dot O N होता क्या है? ये होता है magnitude of O M vector into magnitude of O N vector into cos cos of the angle between them.
Cos theta.
अभी मैं जनरल लिख रहा हूँ, मान लो एंगल ये पाई माइनस थीटा को मान लो मैं क्या बोल रहा हूँ? अल्फ़ा। ठीक है जी? और ये मैग्नीट्यूड हमेशा पॉजिटिव होता है और ये भी पॉजिटिव होता है। इसका मतलब है कि अगर डॉट प्रोडक्ट पॉजिटिव है तो कॉस अल्फ़ा पॉजिटिव होगा तो अल्फ़ा एक्यूट होगा, है ना? इसका मतलब है कि अगर दो वेक्टर के बीच का एंगल एक्यूट है तो उनका डॉट प्रोडक्ट क्या होगा? पॉजिटिव होगा। अगर उनके बीच का एंगल ऑब्ट्यूज है तो डॉट प्रोडक्ट क्या होगा? नेगेटिव होगा। This is the basic idea तो मैंने बोला कि ऐसे सोचो कि अगर मैं ओ एम वेक्टर लिखना चाहता हूँ, ओ तो ओरिजिन है, तो मेरे को अगर एम वेक्टर का कोऑर्डिनेट मिल जाए, मान लो एम का, एम पॉइंट का कोऑर्डिनेट है अल्फ़ा बीटा मान लो, और एन का कोऑर्डिनेट क्या है? गामा कॉमा डेल्टा, तो what will be O M vector? मैंने बोला let coordinate of M be alpha beta and N be gamma comma delta, तो what is O M vector? O M vector हो जाएगा बेटा alpha i cap plus beta j cap, और इसी तरह से ओ एन वेक्टर तुम्हारा क्या हो जाएगा? Gamma i cap plus delta j cap. Clear है यहाँ तक? And therefore if theta is acute तो अल्फा क्या हो गया? Then alpha is obtuse, alpha pi minus theta है ना, अल्फा क्या है? Alpha is pi minus theta, ये एंगल को अल्फा बोल रहे हैं हम लोग, है ना? तो ये एंगल ऑब्ट्यूज हो गया, एंड देयरफॉर कॉस अल्फा क्या हो जाएगा? कॉस अल्फा नेगेटिव हो जाएगा, and therefore O M dot O N क्या हो जाएगा?
OM dot ON which is nothing but magnitude of OM, magnitude हमेशा पॉजिटिव होता है, into magnitude of ON वो भी पॉजिटिव है, into cosine of alpha. अगर कोसाइन अल्फा नेगेटिव है तो ये क्वांटिटी भी क्या होगी, negative. Are you getting my point और not? So OM और ON का डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो I का I से डॉट वन, I का J से डॉट जीरो, क्योंकि I और J के बीच एंगल 90 होता है तो कॉस 90 क्या हो जाता है, जीरो, और J I zero और J dot J one. तो ऑब्वियसली आपके पास आएगा अल्फा बोलो into gamma, alpha gamma plus beta delta has to be less than zero. अब अल्फा बीटा मेरे को कैसे मिलेगा? तो alpha beta is the foot of perpendicular from origin to this line. I hope you know how to find foot of perpendicular from any point to any line, है ना? तो what is alpha? I am writing alpha. Alpha beta के लिए हमारे पास आया condition x minus zero, object क्या है, origin, upon A one is equal to y minus zero upon B one is equal to negative of zero zero put करेंगे तो आएगा C one divided by A one square plus B one square. Agreed? What is alpha? अरे जो एक्स की वैल्यू आई, एक्स की वैल्यू आई वही अल्फा है ना, तो क्लियरली अल्फा हमारा आ गया, X coordinate of the foot of perpendicular क्या आया, minus A one C one upon lambda. Lambda मैं इसको ले रहा हूँ, A one square plus B one square को मैं लैम्डा मान ले रहा हूँ एक सेकंड के लिए, बार बार मुझे लिखना पड़ेगा तो मैं थोड़ा समय बचाना चाह रहा हूँ, चलेगा ना? A one square plus B one square को लैम्डा ले लिया, और बीटा क्या आ रहा है बोलो, Y coordinate minus B one C one by lambda. Agreed? ऐसे ही जरा ये भी बता दो, गामा डेल्टा क्या आएगा, ओरिजिन से दूसरी वाली लाइन में फुट ऑफ परपेंडिकुलर, हाँ जी हाँ जी, ए वन की जगह ए टू आ जाएगा और सी वन की जगह सी टू आ जाएगा, है ना? तो आएगा माइनस ए टू बोलो सी टू बाई लैम्डा, चलो लैम्डा नॉट ले लो, and comma minus B two B two C two by lambda naught, right? अब लैम्डा नॉट क्या समझ रहे हो ना, लैम्डा नॉट यहाँ पर जो लैम्डा नॉट की वैल्यू है वो A two square plus B two square, okay. अब ये वैल्यू जरा यहाँ पुट कर दो तो अल्फा इंटू गामा क्या है, अल्फा और गामा का प्रोडक्ट, ये गामा है साहब और ये डेल्टा है और ये अल्फा है और ये बीटा है। अल्फा और गामा का प्रोडक्ट क्या है जल्दी बोलो, माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, A one A two C one C two, लिखे A one A two C one C two divide by Lambda into lambda naught plus beta into delta क्या आएगा बेटा? Very good, B one B two C one C two by lambda into it it has to be less than, तो लैम्डा और लैम्डा नॉट दोनों पॉजिटिव हैं, तो पॉजिटिव तो डिवाइड मल्टीप्लाई कर दो तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इनइक्वलिटी सेम रहेगी, तो आएगा C one C two times A one A two plus B one B two is less than zero. यहाँ तक बात समझ में आई कि नहीं? क्योंकि lambda into lambda naught is always positive. अब जरा देखो, C1 और C2 यूजुअली हम लोग पॉजिटिव बना देते हैं, क्योंकि position of point with respect to two line करते समय मैंने बताया था कि कांस्टेंट टर्म को पॉजिटिव बना दो। अगर आपने कांस्टेंट टर्म को पॉजिटिव बना दिया तो इसी कंडीशन को हम मॉडिफाई कर सकते हैं, तब ये पॉजिटिव है तो इसको हटा दो, तो क्या जाएगा A one A two plus B one B two less than zero, A one A two plus B one B two less than zero. तो कंडीशन आई इफ, यहाँ नोट करके लिख दो, if C one C two is positive, C one and C two positive और ऑफ सेम साइन। अगर C1 और C2 का साइन सेम है तो कंडीशन हमारी आएगी A one into A two plus B one into B two is less than zero, acute होने के लिए। Then origin lies in, then origin lies in acute angle. अब इसको याद रखने के लिए मैं क्या है तरीका, प्रूफ तो हो गया, याद रखने का तरीका क्या है? याद रखने का तरीका, अगर दोनों लाइन परपेंडिकुलर है तो कंडीशन क्या होगी? What is the condition that the both line are perpendicular? Slope का प्रोडक्ट माइनस वन, तो L1 perpendicular to L2 की कंडीशन आती है A one A two plus B one B two zero. करके देख लो, पहले लाइन का स्लोप है minus A one by B one और दूसरी लाइन का स्लोप है minus A two by B two, दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा A one A two upon B one B two equal to minus one, तो A one A two plus B one B two zero आ जाएगा। तो याद दिमाग में ये रखना है कि अगर, अगर दोनों लाइन परपेंडिकुलर है, मतलब अगर ए वन ए टू और बी वन बी टू का समेशन जीरो है तो चारों एंगल 90 हो गए, तो ओरिजिन 90 डिग्री एंगल में लाई करेगा, मतलब ओरिजिन राइट एंगल में लाई करेगा। तो इक्वल टू जीरो में राइट एंगल पे लाई करेगा, तो लेस देन जीरो में राइट एंगल से लेस, राइट एंगल से लेस क्या होता है? एक्यूट एंगल। तो अगर लेस देन जीरो हो गया तो एक्यूट एंगल में होगा, और ग्रेटर देन जीरो हो गया तो राइट एंगल से बड़ा ऑब्ट्यूज एंगल में लाई करेगा। याद रहेगा? तो A one A two plus B one B two equal to zero है तो origin lies in right angle, and if it is less than zero then origin lies in acute angle, and greater than zero origin lies in obtuse angle.
ठीक है जी? तो आपको मतलब कि उसका पैटर्न भी पता होना चाहिए, प्रूफ कहाँ से ओरिजिन हुआ इस कॉन्सेप्ट का ये भी पता होना चाहिए, बट फाइनली आपके दिमाग में रहना चाहिए, क्योंकि यूज तो सिर्फ रहेगा उसकी इंफॉर्मेशन, कोई प्रूफ की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी कहीं भी क्वेश्चन में, सीधे सीधे इंफॉर्मेशन से यूज रहेगा। तो आपके पास दो ऑप्शन है, एक ऑप्शन है कि सी वन और सी टू को जैसा है वैसे रख लो, अगर सी वन और सी टू अपोजिट साइन के होंगे तब उल्टा हो जाएगा, सी वन और सी टू अगर अपोजिट साइन के होंगे तब कंडीशंस जस्ट रिवर्स हो जाएँगी, लेस देन जीरो में ऑब्ट्यूज एंगल हो जाएगा और ग्रेटर देन जीरो में एक्यूट एंगल हो जाएगा। बट अगर सी वन सी टू दोनों सेम साइन के हैं तो less than zero is acute angle, greater than zero is obtuse angle. याद रहेगा? तो आज की क्लास को यहीं पे क्लोज कर रहे हैं, ठीक है। ये आज मैंने इसलिए बताया क्योंकि नेक्स्ट जो लास्ट क्लास होगी उसमें हम लोग एंगल बाइसेक्टर की बात करेंगे। तो angle, angle bisector of two line जब निकालने के लिए बोला जाता है तो समटाइम्स बोला जाता है कि find the acute angle bisector, find the obtuse angle bisector, और find the bisector of angle containing origin और not containing origin. तो उसमें आपको ये कॉन्सेप्ट की जरूरत पड़ेगी, specially acute and obtuse angle bisector निकालने के लिए। तो आज की क्लास को यहीं पर क्लोज करते हैं। अब आप क्या कर सकते हैं, you can solve all the problems up to game six. Game five तक तो सारे कर सकते हैं, गेम सिक्स की भी कुछ प्रॉब्लम कर सकते हैं, सिर्फ एंगल बाइसेक्टर वाली प्रॉब्लम को भी छोड़ देना, वो अगली क्लास में डिस्कस हो जाएगा, तो ये चैप्टर खत्म हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, दूसरा ये है कि अब आप एक दिन कोई डिसाइड कर लो जिसमें हम लोग असाइनमेंट डिस्कस करें, क्योंकि अदरवाइज असाइनमेंट सारी पाइल अप होती जा रही है। तो कोई सा भी एक दिन केवल असाइनमेंट डिस्कशन पे रखो। हाँ, कल तो आपकी क्लास है नहीं सर? हाँ, नहीं ले सकता हूँ, अगर आप लोग का कोई टेस्ट वेस्ट नहीं होगा तो ले सकते हैं सर। टेस्ट है, चलो तो कल। हाँ नहीं, वो मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे में, ट्यूसडे की क्लास में, ट्यूसडे की क्लास में तभी आप लोग का वो चल रहा है ना कुछ लोगों का। अच्छा, तीनों दिन टेस्ट है।
मंडे ट्यूसडे मंडे वेडनेसडे को कहीं भी
चलो मैं देखता हूँ, मैं जो स्लॉट एक खाली होगा तो मैं ग्रुप पे डाल दूँगा, उस दिन हम लोग डिस्कस करेंगे। मैं ये भी डाल दूँगा क्या क्या डिस्कस करेंगे, तो उतना आप करके रखना सर। इस वाले कॉन्सेप्ट को मैं एक बार अगली क्लास में जब बाइसेक्टर कराऊँगा तो रिवाइज भी करा दूँगा, इसलिए कोई टेंशन की बात नहीं है। आज शाम वाली क्लास में देखूँगा बेटा, मैं पहुँच कर बताऊँगा। हम लोग क्या कर रहे थे कल की क्लास में? डिवाइजर्स कर लिया था ना, डिवाइजर कर लिया था ना, तो डिवाइजर और इंटीजर सॉल्यूशंस और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है।